राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय विशौंदा का सीबीईओ ने किया औचक निरीक्षण। धौलपुर में जिला कलेक्टर अनिल अग्रवाल के निर्देशन एवं विभागीय मंशानुरूप जिले में शिक्षा में बेहतरी के लिए सघन संबलन अभियान चलाया जा रहा है। मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी दामोदर लाल मीणा ने राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय विशौंदा का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने बताया कि विद्यालय व्यवस्थित ढंग से संचालित होना पाया गया। उन्होंने संस्था प्रधान को समय पर पाठ्यक्रम पूर्ण करने एवं आधार ऑथेंटिकेशन के निर्देश दिए। उन्होंने अपनी मौजूदगी में स्टाफ को ज्ञान संकल्प पोर्टल पर दान करने की बात कही और उसी समय विद्यालय स्टाफ ने दो हजार पाँच सौ रुपये का दान करवाया। उन्होंने अन्य विद्यालयों को भी ज्ञान संकल्प पोर्टल पर दान करके अपनी भागीदारी सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। सीबीईओ ने जिले के शहरी क्षेत्र में संचालित स्कूलों और समुदाय क्षेत्र के जागरूक लोगों को शहरी ओलंपिक खेलों में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अपील की है। संस्था प्रधान शिक्षक व बीएलओ व अन्य ज्यादा से ज्यादा रजिस्ट्रेशन करवाएं और खेलों में भागीदारी निभाएं। उन्होंने बताया कि 26 जनवरी से 31 जनवरी तक राजीव गांधी शहरी ओलंपिक 2023 का नगर परिषद स्तर पर आयोजन किया जा रहा है। इसमें खिलाड़ियों हेतु कोई आयु सीमा निर्धारित नहीं है। नगर परिषद धौलपुर के निवासी खेलों में रुचि रखने वाले विद्यार्थी, आम खिलाड़ी एवं प्रतिभाशाली पुरुष व महिला भाग ले सकते हैं। शहरी ओलंपिक में रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होगा। इसके लिए समस्त व्हाट्सएप ग्रुप पर लिंक प्रेषित कर दिए गए हैं। इसके लिए जनाधार का होना आवश्यक है। कोई भी सामान्य महिला व पुरुष अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। नगर परिषद क्षेत्र के निजी एवं सरकारी विद्यालयों के संस्था प्रधान व व्यवस्थापक आगे बढ़कर रुचि दिखाएं व खिलाड़ियों का अधिक से अधिक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर धौलपुर का गौरव बढ़ाएं। Link Raj Olympic dot Rajasthan dot G O V dot I N पर लॉगिन कर रजिस्ट्रेशन करें। धौलपुर में जिला चिकित्सालय में कार्यरत कंप्यूटर ऑपरेटर व वार्ड बॉय संघ ने प्रमुख चिकित्सा अधिकारी व जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन दिया गया, जिसमें सेवा प्रदाता प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से करीब 10 वर्ष से कार्यरत कार्मिकों ने दिया ज्ञापन में बताया कि नवीन खान ने बताया कि हम 10 से 15 वर्षों से जिला चिकित्सालय में कार्य कर रहे हैं। वह कोरोना काल जैसी विषम परिस्थितियों में भी अपनी जान की परवाह न करते हुए हम सभी ने अपनी सेवाएं दी है। वह अल्प वेतन से हमारा परिवार का गुजारा नहीं हो पा रहा है। जिस प्रकार सरकार संविदा कर्मी को नियमित कर रही है, ठीक उसी प्रकार हम सभी को आर एम आर एस के माध्यम से नियुक्त किया जाए, जिससे हम अपने परिवार का भरण पोषण सही तरीके से कर सके। ऐसे में हमें अपना जीवन अंधकार में नजर आता है। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि हमारी फरियाद अवश्य सुने। इस अवसर पर सोनू, सविता, वंदना शर्मा, सोमप्रभा, रामवरण, कसीब, आदिल, प्रेम बहादुर सहित समस्त कार्मिक उपस्थित रहे।
आज जिला चिकित्सालय धौलपुर के समस्त वार्ड बॉय और कंप्यूटर ऑपरेटर जो कि सेवा प्रदाता कंपनी से विगत 10 से 15 साल से लगे हुए हैं, उन्होंने माननीय मुख्यमंत्री महोदय के नाम से ज्ञापन सौंपा है, जिसे मुख्यमंत्री महोदय की जो योजना है, जो समस्त जो भी कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज के हैं, सेवा प्रदाता कंपनी के हैं, उनको कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस में करने के लिए जो आदेश माननीय महोदय ने किया हुआ है, उसके अंतर्गत इनकी सेवा लेने के लिए इन्होंने हमें ज्ञापन सौंपा है। हम इस ज्ञापन को उचित माध्यम से मुख्यमंत्री महोदय तक पहुंचवाने का काम करें।
बाड़ी सरमथुरा मुख्य रास्ते में जमा कीचड़ से लोग परेशान, जिम्मेदार अधिकारियों के पास नहीं कोई हल। सरमथुरा कस्बे के बाड़ी सरमथुरा मुख्य मार्ग व बाड़ी बस स्टैंड पर नालियों के गंदे पानी के भराव से राहगीर व दुकानदार परेशान हो रहे हैं। बाड़ी बस स्टैंड पर स्थित नाला नगर पालिका कर्मियों द्वारा सफाई करते समय तोड़ दिया गया है, जिसका मरम्मत कार्य लगभग 20 दिनों से नहीं हुआ है, जिसमें गंदा पानी रोड पर आ रहा है, जिससे रास्ते में पानी एवं कीचड़ जमा हो गया है। इस कारण कस्बे से निकलने वाले वाहनों व लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं और दुकानदारों का कहना है कि मुख्य सड़क पर कीचड़ होने के कारण आए दिन दो चार मोटरसाइकिल सवार फिसल कर गिर जाते हैं, जिससे कई लोगों को गंभीर चोट आ चुकी है तथा लोगों को इससे आर्थिक व शारीरिक दोनों ही हानि हो रही है। साथ ही कस्बे में आने वाले राहगीरों को भी इस गंदगी में होकर गुजरना पड़ता है। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। युवाओं के प्रेरणा स्रोत स्वामी विवेकानंद को किया गया याद। सरमथुरा उपखंड के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय डोमई में गुरुवार को स्वामी विवेकानंद की जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया गया। कार्यक्रम का उद्घाटन विद्यालय प्रधानाचार्य विजय सिंह बैरवा द्वारा विवेकानंद जी के चित्र पर माल्यार्पण एवं दीप प्रज्वलित कर किया गया। इस अवसर पर विद्यार्थियों की सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता आयोजित करवाई गई। इस मौके पर उत्सव प्रभारी सचिन गर्ग ने छात्रों को संबोधित करते हुए स्वामी विवेकानंद की जीवनी पर प्रकाश डाला। इस मौके पर प्रतियोगिता प्रभारी सतराम मीणा, व्याख्याता रामदयाल मीणा सहित समस्त विद्यालय स्टाफ एवं छात्र छात्राएं मौजूद रहे। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। सफाई आयोग चेयरमैन सत्यनारायण भूमालिया ने किया बाड़ी दौरा। बाड़ी राजस्थान सफाई आयोग के अध्यक्ष सत्यनारायण भूमालिया ने गुरुवार को बाड़ी शहर का दौरा किया, जिसमें सत्यनारायण भूमालिया का नगर पालिका चेयरमैन प्रतिनिधि होतम सिंह एवं सफाई निरीक्षक सीताराम शर्मा सहित अन्य ने आगमनी की और उनका जोरदार स्वागत किया और नगर पालिका बाड़ी के सफाई कर्मचारियों के बारे में जानकारी ली, जिस पर चेयरमैन प्रतिनिधि होतम सिंह ने बताया कि अभी हमारी नगरपालिका बाड़ी में अट्ठावन सरकारी सफाई कर्मचारी कार्यरत हैं, जो कि शहर की आबादी को देखते हुए काफ़ी कम है। नगरपालिका क्षेत्र की सीमाओं को देखते हुए हमारी नगरपालिका के लिए सौ पद सृजित किए जाएं, जिससे कि शहर की सफाई व्यवस्था को और अच्छे ढंग से देखा जाए और वाल्मीकि समाज के लिए शमशान घाट के लिए चार दीवारी टीन शेड सहित अन्य समस्याओं का समाधान किया जाए, जिस पर जयपुर से पधारे सफाई आयोग के अध्यक्ष सत्यनारायण भूमालिया ने कहा कि मैं बाड़ी शहर में सफाई कर्मचारियों की जो भी समस्याएं हैं उनका जल्द से जल्द समाधान करवाया जाएगा। इस मौके पर राजस्थान सफाई आयोग के अध्यक्ष सत्यनारायण भूमालिया, चेयरमैन प्रतिनिधि होतम सिंह, वाइस चेयरमैन अहमद जमा खां, सरमथुरा चेयरमैन जलालुद्दीन खान, सरमथुरा अधिशासी अधिकारी दीपक गोयल, सफाई निरीक्षक सीताराम शर्मा, वरिष्ठ कार्मिक अश्विनी कुमार पाराशर, डीईओ तपेश बिधूड़ी, पार्षद प्रतिनिधि राजवीर सिंह, पार्षद जसवंत सिंह, पार्षद प्रतिनिधि महाराज सिंह, पार्षद प्रतिनिधि मंगल सिंह कुशवाहा, पार्षद प्रतिनिधि हरिदेव शर्मा, मनोनीत पार्षद विनोद कुमार शर्मा, प्रतिनिधि वीर सिंह, गोविंद सिंह यादव, पुनीत कपरेला, अनिल सफाई जमादार, टीटू साहब सिंह, पप्पू राजू मदन सहित अन्य कार्मिक एवं पार्षदगण मौजूद रहे। ठेकेदार द्वारा इंटरलॉकिंग निर्माण में किया जा रहा घटिया निर्माण सामग्री का प्रयोग। सरमथुरा कस्बे में बस स्टैंड से बिजली घर तक मुख्य सड़क के दोनों तरफ इंटरलॉकिंग लगाने का कार्य जय अम्बे फार्म द्वारा करीब 30 लाख की लागत से किया जा रहा है, जिसमें ठेकेदार द्वारा घटिया किस्म का सामान प्रयोग में लाया जा रहा है, जिससे लाखों रुपए का बेवजह बर्बादी की भेंट चढ़ रहे हैं। और जो मुख्य रास्ते से इंटरलॉकिंग लगाई गई है वह घटिया किस्म की लगाई जा रही है। वहीं इंटरलॉकिंग के सहारे नालियों का निर्माण भी नहीं कराया जा रहा। पंचायत राज के नियम अनुसार इंटरलॉकिंग कार्य में नीचे बनने वाले बेसमेंट के मिश्रण में बारीक रेती जिसमें मिट्टी की मात्रा नहीं हो उसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए, परंतु ठेकेदार ने घटिया किस्म की लाल रेती जिसमें मिट्टी का भरपूर मिश्रण हो रहा है उसको इस्तेमाल में लिया है। बेसमेंट में जब बनाया जाता है तो उसकी लेवलिंग करने के लिए प्रेशर मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, परंतु ठेकेदार उसका भी उपयोग नहीं कर रहा है और गिट्टी को बिछाकर उस पर इंटरलॉकिंग लगा रहा है। दीपक गोयल नगरपालिका ईओ सरमथुरा का इनका कहना है, अगर इंटरलॉकिंग कार्य में घटिया निर्माण सामग्री का प्रयोग किया जा रहा है तो फर्म के खिलाफ नोटिस जारी कर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट।
स्टैंड पर जो घटिया सामग्री का इस्तेमाल करके इंटरलॉकिंग का काम हो रहा है, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
आपके माध्यम से मुझे अभी जानकारी प्राप्त हुई है कि कोई सामग्री में घटिया किस्म की कोई मटेरियल का यूज़ कर रहा है ठेकेदार। हाँ, उसके लिए नोटिस अभी जारी करवा रहा हूँ मैं और संबंधित तकनीकी अधिकारियों से भी उसकी जांच करवा के उसके बाद ही नियमानुसार कार्य करवाऊंगा। अगर कोई ख़राब काम है उसको हटवाएंगे।
एबीवीपी ने मनाई स्वामी विवेकानंद जी की जयंती। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद नगर इकाई धौलपुर एवं पीजी कॉलेज इकाई के तत्वावधान में पीजी कॉलेज स्थित विवेकानंद परिसर में विवेकानंद जी की जयंती मनाई गई, जिसके अंतर्गत विवेकानंद परिसर में स्थित विवेकानंद जी की मूर्ति का दुग्ध अभिषेक कर माल्यार्पण किया। इस मौके पर निजी विश्वविद्यालय प्रांत संयोजक अभिनव सिंह ने बताया कि विद्यार्थी परिषद 12 जनवरी स्वामी विवेकानंद जी की जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में राष्ट्रीय कार्यक्रम मानते हुए पूरे भारत में मनाई गई।
मंच का संचालन नगर मंत्री धीरेन्द्र कुशवाहा ने किया। कार्यक्रम में कई छात्र छात्राओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। जिला विद्यार्थी विस्तारक अनिरुद्ध कुलश्रेष्ठ, निजी विश्वविद्यालय प्रांत संयोजक अभिनव सिंह, नगर मंत्री धीरेन्द्र कुशवाहा, विकास अग्रवाल, इकाई अध्यक्ष नीरज शर्मा, इकाई सचिव सुमित कंदील, जतन बंसल, योगेश मीणा, रविंद्र लहरी, तुषार अग्रवाल, प्रदीप शेखर, अरुण चौधरी, राहुल गुजर, राहुल कंसाना, सनी माहौर, जीतू कुशवाहा, हरेंद्र, राहुल गौर आदि कार्यकर्ता एवं छात्र छात्राएं उपस्थित रहे।
आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद नगर इकाई एवं कॉलेज इकाई के तत्वाधान में धौलपुर पीजी कॉलेज में स्थित विवेकानंद परिसर में विवेकानंद जी की जयंती युवा दिवस के रूप में मनाई गई, जिसमें कॉलेज के समस्त छात्र छात्राओं ने बढ़ चढ़ करके भाग लिया और अपने अपने विचार व्यक्त किए।
आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई धौलपुर व पीजी कॉलेज की इकाई द्वारा पीजी कॉलेज में विवेकानंद परिषद में विवेकानंद जी की जयंती मनाई गई। उन पर दूध अभिषेक किया गया और अगरबत्ती जला के और माला पहना के उनकी जयंती मनाई गई।
आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद पीजी कॉलेज इकाई द्वारा स्वामी विवेकानंद जी का जन्म उत्सव राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया गया। आज कॉलेज के अधिकतम छात्रा कार्यकर्ताओं ने इस कार्यक्रम में भाग लिया। जैसा कि हमको देखने को मिलता है, छात्रा कार्यकर्ताएं कार्यक्रम में कम सहभागिता दिखाती हैं, लेकिन आज छात्र कार्यकर्ताओं से ज़्यादा छात्रा कार्यकर्ताओं ने साथ दिया, इसलिए उनका हार्दिक धन्यवाद।
धौलपुर में जिला प्रशासन, परिवहन विभाग व पुलिस विभाग के संयुक्त तत्वावधान में मनाए जा रहे बत्तीसवां राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह के दूसरे दिन जिला परिवहन एवं सड़क सुरक्षा विभाग द्वारा स्कूली बच्चों के माध्यम से समझाइश अभियान चलाया गया। इसमें टैगोर पब्लिक विद्यालय के बच्चों द्वारा वाहन चलाने वाले दोपहिया चालकों का रोली चावल से तिलक लगाकर उन्हें गुलाब का फूल भेंट किया गया और गुजारिश की गई कि वे वाहन चलाते समय सदैव हेलमेट लगाएं और यातायात नियमों की पालना करें। बच्चों द्वारा चलाए जा रहे संदेश अभियान की जिला पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह ने सराहना की और वाहन चालकों से अपील की कि ये यातायात नियमों की पालना करें। इस अवसर पर उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि जिन वाहनों पर नंबर अंकित नहीं है उनके विरुद्ध विशेष कार्रवाई की जाए। इस अवसर पर जिला परिवहन अधिकारी विजय कुमार मीणा ने वाहन चालकों से समझाइश करते हुए कहा कि हेलमेट आपके जीवन को सुरक्षा प्रदान करता है। इसी प्रकार चार पहिया वाहन चलाते समय सीट बेल्ट आपको सुरक्षा प्रदान करता है। जिला यातायात प्रभारी मंगतूराम ने बताया कि बत्तीसवें राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह के दौरान सड़क सुरक्षा सप्ताह के दौरान हमारे द्वारा 45 वाहनों पर नंबर अंकित कराए जा चुके हैं और करीब छह दर्जन से अधिक वाहनों के विरुद्ध चालान की कार्रवाई अमल में लाई गई है। इस अवसर पर परिवहन निरीक्षक हेमंत शर्मा ने टैगोर पब्लिक स्कूल के व्यवस्थापक भारत पाटिल का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि विद्यालय के बच्चों द्वारा सड़क सुरक्षा अभियान में जो सहयोग प्रदान किया गया वह काबिल तारीफ है। इस अवसर पर परिवहन विभाग की ओर से परिवहन निरीक्षक सतवीर सिंह, देवेंद्र शर्मा, भूदेव त्यागी, दीनदयाल, जितेंद्र शर्मा, यशना खान, अदिति, सानिया खान, रोशनी जैन, अंजलि पाल, आशीष कोठारी, नीरज गुर्जर, यथार्थ तिवारी, निक्की सक्षम, न्याय दर्शन संस्था के सचिव रंजीत दिवाकर मुख्य रूप से उपस्थित थे।
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, आपके शहर धौलपुर में मानस फर्नीचर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स नववर्ष के उपलक्ष्य में इलेक्ट्रॉनिक सामान LED, LCD, washing machine, fridge, AC की खरीद पर निश्चित उपहार फ्री पाएं। हमारे यहाँ double bed, dressing table, sofa set, कुर्सी, फ्रिज, एलईडी, एलसीडी, सिलाई मशीन, मिक्सी, अलमारी, गद्दे, वॉशिंग मशीन, कूलर आदि का सामान उचित रेट पर मिलता है। हमारे यहाँ शादी पार्टी, विवाह का फर्नीचर ग्राहक की मनपसंद से तैयार भी किया जाता है। एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। प्रोपराइटर आपके अपने जाने पहचाने अजय मित्तल, तसीमों वालों का शोरूम। मोबाइल नंबर सात आठ सात सात शून्य छः शून्य शून्य चार नौ। हमारा पता दारा सिंह नगर, सैंपऊ रोड, धौलपुर। जिले की कंचनपुर थाना पुलिस ने महाराष्ट्र के मुंबई के गोरेगांव थाना क्षेत्र से चोरी हुए तीन टेंपो को थाना क्षेत्र में कार्रवाई कर बरामद किया है। गोरेगांव थाने के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक सुदर्शन सिंह पाटिल ने बताया कि धौलपुर जिले के कुछ लोग काम धंधे की तलाश में मुंबई महाराष्ट्र पहुंचे, जहां उन्होंने कुछ दिन टेंपो चलाने का कार्य किया और फिर वहां से उन्हीं टेंपो को चोरी कर यहां ले आए। इसको लेकर पीड़ित टेंपो मालिकों ने गोरेगांव थाने में टेंपो चोरी होने का मामला दर्ज कराया है। पुलिस ने मामला दर्ज होने के बाद अनुसंधान शुरू किया तो चोरी के टेम्पुओं के कंचनपुर थाना क्षेत्र में होने की लोकेशन मिली। इस पर उन्होंने धौलपुर जिला पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह यादव से धौलपुर पहुंचकर मुलाकात की और गोरेगांव थाने में दर्ज हुए टेम्पुओं की चोरी होने के मामले से अवगत कराया। वहीं कंचनपुर थाने के कार्यवाहक एसएचओ लालमन सिंह ने बताया कि उच्च अधिकारियों के द्वारा दिए गए आदेशों की पालना में मुंबई महाराष्ट्र के गोरेगांव थाने से वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक सुदर्शन सिंह पाटिल के नेतृत्व में आई पुलिस टीम के साथ कंचनपुर थाना पुलिस ने कंचनपुर थाना क्षेत्र में कार्रवाई करते हुए गांव गांवरी और लालोनी महुआ खेड़ा के बीच से लावारिस अवस्था में मिले तीन टेम्पुओं को बरामद कर गोरेगांव थाने में आई पुलिस टीम को सुपुर्द किया। वहीं कंचनपुर थाना पुलिस ने आरोपियों की सरगर्मी से तलाश शुरू कर दी है। एबीवीपी राजाखेड़ा ने मनाया राष्ट्रीय युवा दिवस। राजाखेड़ा में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा राष्ट्रीय युवा दिवस बड़े जोश एवं उत्साह के साथ मनाया गया। इस दौरान विद्यार्थी परिषद द्वारा नगर के विवेकानंद सर्किल स्थित युवाओं के प्रेरणा स्रोत विवेकानंद जी के प्रतिमा परिसर की साफ सफाई की गई एवं विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने विवेकानंद जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनके विचारों एवं सिद्धांतों को जीवन में लाने का संकल्प किया। इस दौरान जिला एसएफडी संयोजक राजन ठाकुर ने विवेकानंद जी के भारत पुनरुत्थान के शिल्पकार बनने पर प्रकाश डाला तथा नगर मंत्री सिकंदर वर्मा ने उनके विचारों एवं नवजागरण में उनके योगदान से अवगत कराया तथा नगर कार्यालय मंत्री गजेंद्र सिंह तोमर ने उनके भारत से लेकर विश्व स्तर पर किस प्रकार उन्होंने अपने व्यक्तित्व की अमिट छाप छोड़ी के बारे में अवगत कराया। इस दौरान मधुसूदन शर्मा जी, छात्र संघ अध्यक्ष सपना ठाकुर, सोनू ठाकुर, शिवा शर्मा, सुखबीर राघव, पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष सुमेर सिंह, अचल सोनी, शिवा जौदान, प्रियंका बघेल, शिवानी शर्मा, पूजा शांति कुमारी, कंचन योगेश बघेल, गोविंद कुमार पतंजलि, अनिल कुमार, अंशु ठाकुर इत्यादि मौजूद रहे। राजाखेड़ा से बुद्धि सिंह उदेनिया की रिपोर्ट। स्वामी विवेकानंद के आदर्शों पर चलने का आह्वान। धौलपुर कायस्थ समाज धौलपुर की युवा शाखा के तत्वावधान में स्वामी विवेकानंद जयंती समारोह गुरुवार को भार्गव वाटिका धौलपुर में जिला अध्यक्ष शेखर सक्सेना की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। समारोह में कायस्थ महासभा के राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष संजीव श्रीवास्तव ने कहा कि देश के युवा स्वामी विवेकानंद के आदर्शों पर चलकर राष्ट्र के निर्माण में महती भूमिका का निर्वहन करें। जिला अध्यक्ष शेखर सक्सेना ने युवाओं से कहा कि उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक रुको मत। युवाओं को जन कल्याण कार्यों में सदैव अग्रणी भूमिका निभानी चाहिए। समारोह को जिला उपाध्यक्ष मदन श्रीवास्तव, राकेश श्रीवास्तव एवं केशव सक्सेना ने युवाओं को स्वामी विवेकानंद के आदर्शों पर चलने का आह्वान किया। समारोह का संचालन करते हुए युवा जिला महासचिव डॉक्टर नवनीत श्रीवास्तव ने कहा कि शिक्षा वही है। इस अवसर पर कांग्रेस महासचिव दुर्गेश श्रीवास्तव, चीकू कमठान, उमेश श्रीवास्तव, अशोक कुलश्रेष्ठ आदि मौजूद रहे। आज बसेड़ी में भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष श्रीनिवास सरपंच द्वारा राष्ट्रीय युवा दिवस पर और युवाओं के प्रेरणा स्रोत स्वामी विवेकानंद की जयंती पर पाँच किलोमीटर की दौड़ प्रतियोगिता राजकीय महाविद्यालय बसेड़ी के ग्राउंड में हरी झंडी दिखाकर सभी युवाओं की दौड़ कराई गई। मुख्य अतिथि बसेड़ी भाजपा अध्यक्ष भैरव सिंह परमार और विशिष्ट अतिथि के रूप में युवा मोर्चा के जिला उपाध्यक्ष शुभम परमार बाड़ी और दीपक शर्मा रहे। इसमें बसेड़ी मंडल के अध्यक्ष भैरव सिंह परमार ने कहा कि सभी युवा स्वामी विवेकानंद के बताए हुए निर्देशों पर चलें और कहा, दौड़ते हमारे शरीर का शारीरिक विकास भी होता है, इसलिए सभी को कम से कम रोज पाँच किलोमीटर दौड़ना चाहिए। और प्रथम स्थान पर जीतू गुजर, द्वितीय स्थान पर गंभीर प्रजापति और तृतीय स्थान पर अजीत परमार नगला दरवेसा रहे और सभी को प्रोत्साहन किया गया। इस मौके पर मंडल अध्यक्ष भैरव सिंह परमार, महामंत्री पप्पू परमार, डॉक्टर महेंद्र कोहली, युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष श्रीनिवास दिवाकर, पूर्व युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष पीयूष शर्मा, युवा मोर्चा महामंत्री दुष्यंत शर्मा, गिराज सेन, अभिषेक परमार, ऋषभ सचिन देव, अनिल दीपू, सोनू गोलू, अनिल सुमित, दीपक मोहित, युवराज दिव्यम आदि नवयुवक मंडल उपस्थित रहा। धौलपुर में रात में अधिक ठंड एवं सर्दी को देखते ही गर्म कपड़ों की बिक्री बढ़ी। नहीं थम रहा सर्दी का मौसम, खासकर बुजुर्गों के लिए सर्दी ठंड काल के बराबर। ऐसा ही एक नज़ारा पैलेस के पास एवं भार्गव वाटिका के सामने और बाड़ी रोड पर देखने को मिला, जहां शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को सर्दी ठंड रात में सताती है। वहीं भास्कर भगवान दिन में लोगों को गर्म करके राहत देते हैं। पैलेस रोड पर कंबल, रजाई, गद्दे, coat, pant, shirt, jacket, jeans shirt, लेगी कुर्ती आदि की दुकानें लगना शुरू हो गई है। वहीं लोगों ने सर्दी के मौसम को देखते हुए अपनी मनपसंद के अनुसार कंबल, गद्दे, कोट, स्वेटर, ब्लेजर, खास करके गर्म कपड़े, कंबल खरीदने में शहरी एवं देहाती ग्रामीण क्षेत्र के लोगों की होड़ लगी हुई है। ग्रामीण क्षेत्र के लोग भोगीराम गुजर एवं साहब सिंह गुजर ने बताया कि रात में गलन एवं ठंड अधिक पड़ती है। तापमान लगभग तीन से चार डिग्री पारा रहता है। खास करके बुजुर्गों एवं बच्चों के लिए ठंड काल के बराबर है। अधिक ठंड को देखते हुए सर्दी के मौसम में कंबल, शॉल, स्वेटर, कोट एवं गर्म कपड़े पहनना एवं अलाव का सहारा लेना बहुत ज़रूरी है। दुकान संचालक रवि कुमार एवं विजय कुमार ने बताया कि हमारे यहाँ पर गर्म कपड़े एवं कंबल बेड की ऊन से बने हुए मिलते हैं एवं हमारे यहाँ कंबलों की रेंज 500 से लेकर 2000 तक के दामों में बेचे जाते हैं। हरियाणा एवं पानीपत का माल लोगों की मनपसंद से बेचा जा रहा है। पुराना शहर से संवाददाता सुखदेव काकोलिया की रिपोर्ट।
भैया हमारे ये कंबल है, सबसे अच्छी कंपनी के मिलेंगे तुम्हें। यहाँ हमारे थोक का काम है हमारा। वहाँ थोक भी है, गांव से भी आते हैं लोग, रिटेल में भी आते हैं, छोटे हल्के फुल्के भाई गरीब बंदे आते हैं, वो हल्की रेट में भी दे देते हैं। जरूरी नहीं है दो चार आदमी कम ही कमा लेंगे हम।
क्या क्या बेचते हो?
ये कंबल है हमारे पास, हल्के भी हैं, भारी भी है, मीडियम भी है, सब तरीका के हैं, डबल बेड के, सिंगल बेड के।
कितनी रेंज रेंज यहाँ की अपनी कित, कितनी है?
ये मेरे साढ़े पाँच सौ से स्टार्ट हुई मेरे पास।
कितनी तक का है?
ये मेरे पास साढ़े बारह सौ, पंद्रह सौ जैसे भी ग्राहक लेना पसंद करे।
कहाँ कहाँ का आदमी आता है अपने यहाँ?
भैया हमारे पास बाड़ी, बसेड़ी, सरमथुरा, करौली, द्वारे आलम, मुरैना और आस पास गाँव के जो भी यहाँ पे सब जगह सब जगह आदमी आता है हमारे पास।
और कुछ?
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, आपके शहर धौलपुर में पहली बार जेट टेक वर्कशॉप लाया है। आधुनिक मशीनों के द्वारा कार धुलाई, सर्विस सेंटर एवं कार डेकोरेशन। जेट टेक के पास सभी प्रकार की मशीनों द्वारा कार धुलाई बहुत ही सही तरीके से की जाती है। जेट टेक पर कार ड्राई क्लीन भाप स्ट्रीम के द्वारा की जाती है, जिसमें आपको कार ड्राई क्लीन करके मात्र दो घंटे में गाड़ी मिल जाती है एवं जेट टेक के द्वारा कार धुलाई और 100 पाउंड का पानी प्रेशर से कार धुलाई की जाती है। सबसे अच्छी बात, जेट टेक की ही यह कार मात्र 30 मिनट में धुलाई करके मिल जाती है। कृपया एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। हमारा पता है जेट टेक वर्कशॉप, महाराजपुरा चौराहा, GT road, Dholpur. Mobile number नौ आठ आठ सात सात तीन नौ आठ पाँच छः, दूसरा नंबर नौ चार एक तीन दो नौ छः सात छः सात। मिशन साहसी कार्यक्रम कर मनाया युवा दिवस। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई सैंपऊ के द्वारा छात्राओं को आत्मरक्षा की ट्रेनिंग सैंपऊ के काका गार्डन में दी गई। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि दुष्यंत बघेल, उप प्रधान सैंपऊ एवं विशिष्ट अतिथि सैंपऊ सरपंच अर्जुन कुशवाहा एवं कार्यक्रम की अध्यक्षता छात्र संघ अध्यक्ष नितेश कुशवाहा ने की। नगर मंत्री हरिओम कुशवाहा ने बताया कि विवेकानंद जी की जयंती विद्यार्थी परिषद का राष्ट्रीय कार्यक्रम है। इस अवसर पर सैंपऊ नगर इकाई द्वारा मिशन साहसी कार्यक्रम करवाया गया।
जिसमें 132 छात्राओं ने आत्मसुरक्षा के गुण सीखे। करवाया। इस अवसर पर दीपक राजपूत, दारा सिंह लोधी, प्रेम सिंह, हर्षवर्धन शर्मा, अभिषेक कुशवाहा, मोहित कुशवाहा, अभिषेक शर्मा, अनिल कुमार, डॉली ज्योति, मंजू राजकुमारी, सर्वेश शिवानी, कांता आदि कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।